Bhagalpur के जीरो माइल थाना से महज 100 गज की दूरी पर स्थित बसंत विहार कॉलोनी स्थित यूवी ज्वेलर्स में देर शाम हथियार के बल पर डकैतों ने पांच लाख के जेवरात समेत नकदी, मोबाइल और कीमती सामान लूट लिए। डकैती की पूरी वारदात दुकान में लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो चुकी है, जिसके बाद पुलिस ने सारे डकैतों की पहचान का दावा करते हुए गिरफ्तारी को लेकर छापेमारी अभियान चलाया है। घटना के बारे में बताया जा रहा है कि देर शाम कार पर सवार होकर आठ की संख्या में हथियारबंद अपराधी दुकान में प्रवेश कर गए और हथियार के बल पर लूटपाट करने लगे। इसी दौरान स्वर्ण व्यवसायी मुरारी पोद्दार ने हिम्मत दिखाते हुए अकेले डकैत से भिड़ गए और उनमें से तीन को पकड़ लिया और तीनों को खींचकर अपने घर के आंगन में ले जाने लगे तो डकैतों ने उनका गला दबा दिया और पिस्तौल सटा दिया। फिर भी स्वर्ण व्यवसायी ने हिम्मत नहीं हारी और डकैत के हाथ से उसका पिस्तौल छीन लिया। स्वर्ण व्यवसायी की हिम्मत देख डकैत घबरा गए और दुकान के सामने रखे करीब पांच किलो चांदी, दुकानदार का मोबाइल और डेढ़ लाख रुपए कैश लेकर फरार हो गए। इस दौरान अपराधियों ने स्वर्ण व्यवसायी और ज्वेलरी शॉप में काम करने वाले मोहम्मद अशरफ को पिस्तौल के बट से मारकर जख्मी भी कर दिया। दोनों का इलाज सबौर पीएचसी में चल रहा है। स्वर्ण व्यवसायी मुरारी पोद्दार मूल रूप से खगड़िया के हाजीपुर मोहल्ले के रहने वाले हैं और जीरो माइल के बसंत विहार कॉलोनी में अपना मकान बनाकर व्यवसाय कर रहे हैं। Bhagalpur के जीरो माइल थाना क्षेत्र के रेशम भवन में एक महिला ने चोरी करते हुए चोर को रंगे हाथों पकड़ लिया, जिसके बाद महिला ने मौके पर उसकी जमकर धुनाई कर दी और पकड़कर वहीं एक कमरे में बंद कर जीरो माइल थाना पुलिस को इसकी सूचना दी। पुलिस ने मौके से चोर को हिरासत में ले लिया है। दरअसल Bhagalpur के जीरो माइल स्थित रेशम भवन में इन दिनों बुनकरों द्वारा प्रदर्शनी लगाई गई है। इसी दौरान स्टॉल से चोरी करते हुए चोर रंगे हाथ धरा गया। चोर को रंगे हाथ पकड़ने वाली सैनिटरी पैड स्टॉल की संचालक उषा सिन्हा ने बताया कि प्रदर्शनी में Bhagalpur में निर्मित सैनिटरी पैड का स्टॉल लगाया गया है और वह कार्यक्रम के उद्घाटन में शामिल होने के लिए मंच की ओर जा रही थी, तभी उसने पलट कर देखा कि स्टॉल के पास कोई संदिग्ध गतिविधि हो रही है और एक चोर उनके स्टॉल में रखे उनके पर्स को झोले में डालकर भाग रहा है, जिसके बाद मैंने शोर मचाते हुए चोर को भागते हुए पकड़ लिया और वहीं पर धुनाई शुरू कर दी। देखते ही देखते कार्यक्रम में शामिल लोग जमा हो गए। उन्होंने भी चोर को खूब थप्पड़ मारा। बता दें, पकड़ा गया चोर हवाई अड्डे के पास का रहने वाला मनीष मिश्रा है। चोर को पीटने के दौरान महिला घायल भी हो गई।
अभी अभी रेशम भवन में ये हस्तरेखा हैंडलूम का स्टॉल लगा हुआ है, जिसमें मेरा भी स्टॉल है यहाँ पे। और हम लोग को अभी स्टेज की तरफ बुलाया गया दीप प्रज्वलित के लिए। मैं गई, सारा स्टॉल खाली था। अचानक से मैं पीछे पलट के देखी तो मेरे स्टॉल के नीचे एक आदमी बैठा थैला लिए हुए था और मेरा पर्स झट से उस थैला में रखा और जाने लगा। मैं लपक के पकड़ी उसको, दी जितना मेरे में ताकत था मारने का, मेरा चूड़ी फूट गया है, मेरा हाथ कट गया है।
Naugachia के जल संसाधन विभाग के द्वारा जाह्नवी चौक से इस्माइलपुर तक तटबंध का निर्माण कार्य चल रहा है। निर्माणाधीन तटबंध के एक स्लाइस गेट से पानी का रिसाव शुरू हो गया, जिसके बाद जल संसाधन विभाग की टीम के साथ फ्लड फाइटिंग और स्थानीय जनप्रतिनिधि सहित ग्रामीणों के द्वारा रिसाव रोकने के लिए कार्य शुरू किया गया है। जनप्रतिनिधियों का कहना है कि गेट में जिस तरह का काम होना चाहिए था उसमें ढिलाई बरती गई है, जिसके कारण यह समस्या उत्पन्न हुई है। वहीं अगर रिसाव तेज होता है तो हजारों एकड़ जमीन के साथ साथ एनएच इकतीस तक पानी पहुंचने की संभावना ग्रामीण जता रहे हैं। इस तटबंध के लिए चौवालीस करोड़ की राशि निर्धारित की गई है और यह लगभग ग्यारह किलोमीटर लंबा है, जो जाह्नवी चौक से इस्माइलपुर तक होना है। वहीं इसका निर्माण मार्च 2021 तक हो जाना चाहिए था, लेकिन अभी भी काम पूरा नहीं हुआ है। वहीं कार्य में लगे अभियंता बाढ़ नियंत्रण अंचल भागलपुर का कहना है कि काम ठीक हुआ था, लेकिन पानी के दबाव के कारण रिसाव हो रहा है और इसे जल्द ही रोक लिया जाएगा।
चार गेट है जिसमें एक गेट रिसा हो गया था, बहुत तेज़ी से पानी निकल रहा था। सुबह सात बजे से हम लोग इस पे लगे हुए हैं। अभी पूरा तरह से कंट्रोल में है पानी। अब संभवतः हम लोग एक आध घंटा में रिस्टोर कर लेंगे।
क्या कारण है इसका?
कारण तो आप इसमें दो तरह का काम हुआ, फ्लड फाइटिंग भी हुआ, एंटी इरोजन भी हुआ। तो फ्लड फाइटिंग ठीक से किया नहीं गया, जिस वजह से वो सीपेज हो गया और निकल गया पानी।
अब क्या लग रहा है कि रुक जाएगा?
हाँ, अब तो रुक गया, लगभग पानी रुक गया।
छोड़ के इसी में लगे हुए हैं कि हमारी जनता कम से कम बच जाए। जो तीन महीना पानी का मार झेलना पड़ता है लोगों को, मवेशी मरता है, भूखे व्यक्ति मरता है, न सरकार का कोई ध्यान रहता है, न कुछ रहता है। तो सब ग्रामीण प्लस जो भी है यहाँ का जो पदाधिकारी है वो लोग भी लगा हुआ है किसी।
हम लोगों ने प्रयास इस बार किया था कि कंट्री साइड में किसी तरह से जल पलायन नहीं हो। उसी में एक सुलिस के भेंट को लीक सील किया गया था, वहाँ से हल्का लीकेज हुआ, जिसके वजह से कंट्री साइड में कुछ पानी का प्रवेश हुआ। लेकिन इसको बाढ़ संघर्षात्मक कार्य जारी है। बाढ़ संघर्षात्मक कार्य कर अब जल का पलायन रुक गया है।
फिल्म स्टार रजनीकांत जैसा अंदाज, वर्दी के खुले बटन, हाथ में सिगरेट और हवा में उड़ाते धुएं के छल्ले, ये नजारा दिखाई दिया विक्रमशिला टीओपी थाना के कार्यालय और ठीक टीओपी के बगल में पुलिस द्वारा लगाए गए बैरिकेडिंग के पास। दरोगा जी पहले तो बैरिकेडिंग के पास सुकून से सिगरेट का धुआं उड़ाए और फिर कुर्सी पर बैठकर चिंतन करने लगे। वहां उन्हें यह मतलब नहीं था कि थाने में आने वाले फरियादी को इससे परेशानी होगी, कोई विरोध भी नहीं कर सकता, क्योंकि रौब तो पूरी वर्दी का है। गुस्से को दबाकर एक फरियादी ने मोबाइल में यह वीडियो कैद कर लिया, जो इन दिनों जमकर वायरल हो रहा है। मामला विक्रमशिला टीओपी थाना का है, जहां पर पदस्थापित छोटा दरोगा अनिल कुमार सिंह को सिगरेट पीने की लत है और ये लत भी ऐसी है कि वे कहीं भी सिगरेट जलाकर शुरू हो जाते हैं। इस दौरान ना तो सार्वजनिक स्थान देखते हैं ना ही कार्यालय। ऐसा ही हुआ जब कुछ फरियादी अपनी समस्या लेकर आए थे। फरियादी समस्या बता रहे थे और दरोगा साहब सिगरेट के छल्ले बना रहे थे। वे सिगरेट में इतने खोए हुए थे कि फरियादियों की बात तक उनके कानों तक नहीं पहुंच पा रही थी।
एक फरियादी ने अपनी जेब से कैमरा निकाला और इस पूरे दृश्य को अपने कैमरे में कैद कर लिया और फरियादी ने दरोगा जी का यह वीडियो वायरल कर दिया। बहरहाल जो भी हो, दरोगा बाबू के इस वीडियो से एक बात तो साफ हो गई कि बिहार के डीजीपी सिंघल साहब के द्वारा पुलिस कर्मियों को ड्यूटी के दौरान मसाला और तंबाकू का सेवन नहीं करने वाले आदेश का पुलिस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ा है और पुलिस वाले ही अपने वरीय अधिकारियों के आदेश को ठेंगा दिखाते दिखाई पड़ रहे हैं। नौगछिया के जानवी चौक से इस्माइलपुर तक बंद रहे तटबंध में रिसाव होने के बाद रिसाव रोकने के लिए हो रहे काम में बाल मजदूरों को भी लगाया गया है, जिसमें छोटे बच्चे भी बोरा में मिट्टी भरने और मट्टी भरे बोरे को ट्रैक्टर में लोड करते देखे जा सकते हैं। मीडिया ने जब एक बच्चे से उसकी उम्र के बारे में पूछा तो उसने अपना उम्र चौदह साल बताया। वहीं पूछे जाने पर कि वो क्या कर रहा है, उसका साफ कहना था कि मिट्टी भर रहे हैं और काम कर रहे हैं।
कितना उम्र है?
होगा चौदह साल।
क्या कर रहे हो?
मट्टी भर रहे हैं।
कहाँ?
यहीं पर।
वहीं ठेकेदारों ने इसे बोलने से साफ रोक दिया। वहीं जब इसको लेकर अधीक्षण अभियंता बाढ़ नियंत्रण अंचल भागलपुर से पूछा गया तो वो साफ नकार गए और उन्होंने कहा कि बच्चे सिर्फ देख रहे होंगे, उनसे काम नहीं लिया जा रहा है।
नहीं, ऐसा वो देखने वाला है, कोई नाबालिग लेबर का एम्प्लॉयमेंट नहीं है यहाँ।
नहीं।
नहीं।
नहीं, काम करते देखे गए मट्टी भर।
अब वो अपनी स्वेच्छा से मान लीजिए कि कहीं पर उठा करके बोरा इधर से उधर कर रहे होंगे, लेकिन एम्प्लॉयड लेबर कोई भी यहाँ लेबर लॉ का कोई उल्लंघन साइट पर नहीं है, इसका विशेष ध्यान दिया जा रहा है।
लेकिन तस्वीरें झूठ नहीं बोलती। तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि किस तरह बच्चों से फ्लड फाइटिंग का काम करवाया जा रहा है। एक तरफ सरकार बाल मजदूरी को रोकने के लिए कार्रवाई की बात करती है, वहीं सरकार के अधिकारी के सामने ही जब इसका उल्लंघन हो तो इस पर रोकथाम कैसे लगाई जाएगी। भागलपुर के सुल्तानगंज थाना क्षेत्र के आदर्श नगर गांव के वार्ड पंद्रह में दबंगों के द्वारा घर में घुसकर तोड़फोड़ करते हुए लूटपाट और घर खाली करने की धमकी देते हुए मारपीट करने का मामला प्रकाश में आया है। वहीं इस मामले को लेकर आलोक कुमार ने बताया कि 5 अगस्त को दिन में गांव के मुकेश राय, हरिओम राय ने अपने सहयोगियों के साथ गोली, बंदूक और हथियार के साथ घर में घुसकर लूटपाट किया, जिसमें नगद पचपन हजार गले के सोने का चैन छिनतई करते हुए घर खाली करने की धमकी देते हुए जान मारने की धमकी दिया। साथ ही महिलाओं के साथ अभद्र व्यवहार करते हुए इस बात पर कहने पर हमारे परिवार वालों का हथियार दिखाते हुए जान मारने की धमकी दिया और हमारे घर का दरवाजा, खिड़की और शौचालय को तोड़फोड़ करते ध्वस्त कर दिया। मामले को लेकर हमारी बहन अनिता कुमारी ने स्थानीय थाना पुलिस को लिखित आवेदन देने पर कोई कार्रवाई नहीं होने पर डीआईजी, एसएसपी, डीएसपी को लिखित आवेदन देने पर दो दिन बीत जाने पर कोई कार्रवाई नहीं होने पर दबंगों ने बार-बार घर खाली करने की बात करते हुए जान मारने की धमकी दी जा रही है, जो यह सारा कारनामा सीसीटीवी कैमरे में साफ देख सकते हैं।
Bhagalpur के जोगसर थाना पुलिस ने शराब के नशे में दो वकीलों को कचहरी परिसर से देर रात गिरफ्तार किया है। पकड़ाए वकीलों में इसाक चक के आनंद बाग निवासी रंजन कुमार और तिलका मांझी के हटिया चौक निवासी संतोष झा शामिल है। दोनों शराब के नशे में कचहरी परिसर में हल्ला गुल्ला कर रहे थे। जांच कराने पर दोनों के शराब पीने की पुष्टि हुई। जोगसर पुलिस ने दोनों अधिवक्ताओं को कोर्ट के समक्ष प्रस्तुत कर जेल भेज दिया है। गिरफ्तार रंजन के भाई कटिहार में अपर जिला व सत्र न्यायाधीश है, जबकि संतोष पहले भी शराबखोरी के मामले में गिरफ्तार हो चुका है। देर शाम Bhagalpur पहुंचे बिहार सरकार के ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार का सर्किट हाउस में एनडीए घटक दल के नेताओं और कार्यकर्ताओं ने फूल माला, बुके और अंगवस्त्र देकर स्वागत किया। इस दौरान मंत्री ने कहा कि मुख्य रूप से मनरेगा और प्रधानमंत्री आवास की जो योजनाएं चल रही है, उन योजनाओं के कार्य में हो रही प्रगति का अवलोकन करने Bhagalpur आए हुए हैं। इस दौरान मंत्री श्रवण कुमार ने प्रतिपक्ष के नेता तेजस्वी यादव द्वारा बिहार में एनडीए की सरकार अधिक दिनों तक नहीं चलने को लेकर बयान देने पर पलटवार करते हुए कहा कि राजद कहती है कि हम चोरी से सरकार बना लिए हैं, जबकि पूरा बिहार और देश देख रहा है कि हमने संख्या बल के आधार पर सरकार बनाई है। मंत्री ने राजद नेता पर तंज कसते हुए कहा कि तेजस्वी यादव को राजनीति विरासत में मिली है, इसलिए उनको हरियाली दिखता है। जब वह संघर्ष और आंदोलन में जाएंगे तभी तो उन्हें राजनीति का सच्चा अर्थ पता चलेगा।
मुख्यमंत्री भी बना दिया था, अब प्रेस और मीडिया के लोगों ने ही बना दिया था। अब आप कहते हैं कि चोरी से सरकार हम लोग बना लिए। और भाई संख्या बल के आधार पर सरकार बनती है, जिसकी संख्या ज़्यादा होता है उसकी सरकार होती है। तो जो संख्या बल है उसके हिसाब से अभी सरकार है और आगे भी सरकार रहेगी। उनको अभी नहीं बुझा रहा है कि हम कहाँ हैं, उनको तो विरासत में मिली है, तो विरासत में मिले वाले लोगों को तो सब दिन हरियाली झलकेगा। जब वो जाएंगे संघर्ष में, जाएंगे आंदोलन में, तब ना पता चलेगा।
Bhagalpur के नाथनगर प्रखंड स्थित दिलदारपुर गांव सहित आधा दर्जन गांव में गंगा नदी में वृद्धि के बाद पानी गांव में प्रवेश कर गया है, जिसके बाद गांव के लोग गांव छोड़कर विश्वविद्यालय स्थित रविंद्र भवन के पास बांस, बल्ला और पन्नी लेकर रहने के लिए अस्थायी घर का निर्माण कर रहे हैं। खुले आकाश के नीचे ही चूल्हा जलाया जा रहा है और उस पर रोटी बनाई जा रही है, जिससे बच्चों की भूख मिटाई जा सके। वहीं मवेशियों को भी ग्रामीणों ने यहीं पर लाकर रखा है। बाढ़ पीड़ितों का कहना है कि हर साल यहां पर विस्थापित आते हैं, लेकिन सरकार की ओर से कोई सुविधा नहीं दी गई है। ना तो यहां पर शौचालय है और ना ही पीने का पानी। ग्रामीण किसी तरह से गुजर बसर कर रहे हैं। रात के समय तो बिजली की भी व्यवस्था नहीं है और ग्रामीण डर के साय में रहने को मजबूर है, क्योंकि उनके घरों में पानी है और वो वहां कैसे रहते, इसलिए यहां आकर रहने को मजबूर है। लेकिन सरकार की उदासीनता को लेकर लोग परेशान हैं।
घर में पानी है, चल करके देखिए घर डूबा हुआ कि सूखा है घर। कोई व्यवस्था नहीं सरकार दे रहा है, कोई व्यवस्था नहीं। भूखे रहेंगे या घाल रहेंगे कि सूखे रहेंगे।
लगभग रखिए कि हम एक हजार करीब आ चुके हैं। कुछ लोग वहाँ बचे हुए हैं जो कि आज जो है सामान अपना अपना नाव से ढो रहा है और हम लोग को सर यहाँ पे कोई सुविधा नहीं दिया गया। ऐसा नहीं कि बिजली तक का भी, छोटे छोटे बच्चे हैं, सांप बिच्छू निकलते हैं रात में, और लेकिन हम लोग को कोई सुविधा नहीं दिया गया है।
टाउन के ज़मीन डेंगी बाल बच्चा।
जो है ना बाल बच्चा के झाड़ा फिरने के लिए दिक्कत है पूरे। हाँ और वो आदमी के बुलने चलने के लिए आने जाने के लिए बहुत दिक्कत है, नाव बेरा नहीं है।
bhagalpur जिले में लगातार बढ़ रहे आपराधिक घटनाओं पर लगाम लगाए जाने को लेकर सीनियर एसपी निताशा गुड़िया के निर्देश पर bhagalpur की सिटी एसपी स्वर्ण प्रभात के नेतृत्व में शहरी क्षेत्र के विभिन्न चौक चौराहों पर सघन वाहन चेकिंग अभियान चलाया गया। इस दौरान सिटी एसपी के नेतृत्व में bhagalpur के स्टेशन चौक, खलीफाबाग चौक, तिलका मांझी चौक, आदमपुर चौक सहित कई चौक चौराहों पर चार पहिया वाहन और दो पहिया वाहन की सघन जांच की गई। चेकिंग के दौरान गाड़ी के कागजातों को भी खंगाला गया और हेलमेट नहीं रहने और कागजातों की कमी पाए जाने वाले वैसे गाड़ी चालकों का चालान काटा गया और जो चालक गाड़ी का चालान नहीं कटा सके वैसे गाड़ियों को मिनी क्रेन की सहायता से कोतवाली थाना स्थित यातायात थाना पहुंचा दिया गया। यहां से जुर्माना भरकर वाहन चालक अपनी गाड़ी वापस ले सकेंगे। इस दौरान सिटी एसपी स्वर्ण प्रभात ने कहा कि जिले के वरीय पुलिस अधिकारियों के साथ सभी थानाध्यक्ष को अपने अपने थाना क्षेत्र में सुबह और शाम दोनों समय गश्ती करने का निर्देश दिया गया है, जिससे अपराध और अपराधियों पर अंकुश लगाया जा सके।